यानि देश के युवा सपनों, देश के नागरिकों के अकांग्षाओं की बात मैं पूरे महने मन की बात का इंतजार करता रहता हूँ ताकि आप से सीधा समवात कर सकूँ कितने ही सारे संदेश, कितने ही मेसेजिस मेरा पूरा प्रयास रहता है कि जादा से जादा संदेश को पड़ू आपके सुझाओं पर मन्थन करू साथियों, आज बड़ा ही खास दिन है आज NCC दिवस है NCC का नाम सामने आते ही हमें स्कूल, कॉलेज के दिन याद आ जाते हैं मैं स्वयम भी NCC के डेट रहा हूं इसलिए पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूं कि इससे मिला अनुभव मेरे लिए अनमोल है NCC, युवाओं में अनुशाशन, नेत्रुत्व और सेवा की भावना पैदा करती है आपने अपने आसपास देखा होगा जब भी कहीं कोई आपदा होती है चाहे बाड की स्थिति हो, कहीं भूकम पाया हो, कोई हाथसा हुआ हो वहाँ मदद करने के लिए NCC के केरेट्स जरूर मौजूद हो जाते हैं आज देश में NCC को मजबूत करने के लिए लगातार काम हो रहा है 2014 में करीब 14 लाक युवा NCC से जुड़े थी अब 2024 में 20 लाक से ज़्यादा युवा NCC से जुड़े है पहले के मुकाबले 5000 और नए स्कूल कॉलेजों में अब NCC की सुविदा हो गई है और सबसे बड़ी बात पहले NCC में GIRLS कीडेट्स की संख्या करीब 25 परसंट के आस्पास ही होती थी अब NCC में GIRLS कीडेट्स की संख्या करीब परीब 40 परसंट हो गई है बॉर्डर किनारे रहने वाले युवाओं को ज्यादा से ज्यादा NCC से जोडने का अभियान भी लगातार जारी है मैं युवाओं से आगर करूँगा कि ज्यादा से ज्यादा संख्या में NCC से जुड़े आप देखिएगा आप किसी भी केरियर में जाए एंसीसी से आपके व्यक्तित्व निर्मार में बड़ी मदद मिलेगी साथियों विक्सित भारत के निर्मार में युवाओं का रोल बहुत बड़ा है युवा मन जब एक जूट होकर देश की आगे की यात्रा के लिए मन्थन करते हैं चिंतन करते हैं तो निश्चित्र से इसके ठोस रास्ते निकलते हैं आप जानते हैं बारा जन्वरी को स्वामी विवेकानन जी की जेंती पर देश युवा दिवस मनाता है अगले साल स्वामी विवेकानन जी की 162 भी जेंती है इस बार इसे बहुत खास तरीके से मनाया जाएगा इस अवसर पर 11-12 जन्वरी को दिल्ली के भारत मंडपम में युवा विचारों का महाकुम होने जा रहा और इस पहल का नाम है विक्सित भारत यंग लीडर्स डायलोग भारत भर से करोडों युवा इसमें भाग लेंगे गाउं ब्लॉक जीले राज्ज और वहां से निकल करके चुने हुए ऐसे 2000 युवा भारत मंडपम में विक्सित भारत यंग लीडर्स डायलोग के लिए जुटेंगे आपको याद होगा मैंने लाल के लिए की प्राचेत से ऐसे युवाओं से राज्ज निति में आने का आवान किया है जिनके परिवार का कोई भी व्यक्ति और पुरे परिवार का पोलिटिकल बैक्ग्राउंड नहीं है ऐसे एक लाष्ट युवाओं को नए युवाओं को राजनीति से जोडने के लिए देश में कई तरह के विशेस अभियान चलेंगे विख्षित भारत यंग लीडर्स डायलोग भी ऐसा ही एक प्रयास है इसमें देश और विदेश से एक्सपर्स आएंगे अनेक राष्टियों और अंतराष्टी हस्तियां भी रहेगी मैं भी इसमें ज़्यादा से ज़्यादा समय उपस्तित रहूंगा युवाओं के सीधे हमारे सामने अपने आइडियाज को रखने का आउसर मिलेगा देश इन आइडियाज को कैसे आगे लेकर जा सकता है कैसे एक ठोस रोड मैप बन सकता है इसका एक ब्लूप्रिंट तयार किया जाएगा तो आप भी तयार हो जाएए जो भारत के भविश का निर्मान करने वाले हैं जो देश की भावी पीड़ी है उनके लिए ये बहुत बड़ा मोका आ रहा है आईए मिलकर देश बनाएं देश को विक्सित बनाएं मेरे पहले देश वास क्यों मन की बात में हम अकसर ऐसे युवाव की चर्चा करते हैं जो निस्वार्थ भाव से समाज के लिए काम कर रहे हैं ऐसे कितने ही युवाव हैं जो लोगों की छोटी-छोटी समस्याओं का समाधान निकालने में जुटे हैं हम अपने आस्पाद देखें तो कितने ही लोग दिख जाते हैं जिने किसी ना किसी तरह की मदद चाहिए कोई जानकारी चाहिए मुझे ये जानकर अच्छा लगा कुछ युवाओं ने समू बना कर इस तरह की बात को भी एड्रेस किया है जैसे लखनों के रहने वाले विरेंद्र हैं वो भुजूर्गों को डिजिटल लाइफ सेटिफिकेट के काम में मदद करते हैं आप जानते हैं कि नियमों के मुताबिक सभी पैंसनर्स को साल में एक बार लाइफ सेटिफिकेट जमा कराना होता है 2014 तक इसकी प्रक्रिया यहती इसे बैंकों में जाकर बुजूर्गों को खुछ जमा करना पड़ता था आप कर्पना कर सकते हैं कि इससे हमारे बुजूर्गों को कितनी असुविदा होती थी अब यह ववस्ता बदल चुकी है अब डिजिटल लाइफ सेटिफिकेट देने से चीजे बहुत ही सरल हो गई है बुजूर्गों को बैंक नहीं जाना पड़ता बुजूर्गों को टेक्नलोजी की वजह से कोई दिक्कत ना आए इसमें वरेंदर जैसे हुआओं की बड़ी भूमी का है वो अपने क्षेत्र के बुजूर्गों को इसके बारे में जागरुक करते रहते हैं इतना ही नहीं वो बुजूर्गों को टेक्से भी बना रहे हैं ऐसे ही प्रयासों से आज डिजिटल लाइफ सेटिफिकेट पाने वालों के संक्या असी लाग के आखडे को पार कर गई है इन में से दो लाग से जादा ऐसे बुजूर्ग हैं जिनकी आयू असी के भी पार हो गई है साथियों कई शहरों में युवा बुजूर्गों को डिजिटल करांती में भागेदार बनाने के लिए भी आगे आ रहे हैं भोपाल के महेश ने अपने महले के कई बुजूर्गों को मुबाइल के माद्यम से पेमेंट करना सुकाया है इन बुजूर्गों के पास स्मार्ट फोन तो था लेकिन उसका सही उप्योग बताने वाला कोई नहीं था बुजूर्गों को डिजिटल एरेस के खत्रे से बचाने के लिए भी युवा आगे आये हैं अमदाबाद के राजीव लोगों को डिजिटल एरेस के खत्रे से अगा करते हैं मैंने मन की बात के पिछले एपिसोड में डिजिटल एरेस की चर्चा की थी इस तरह के अपरहाद के सबसे ज़्यादा सिकार बुजूर्ग ही बनते हैं ऐसे में हमारा दाई तो है कि हम उन्हें जाकुरूत बनाएं और साइबर फोर्ट से बचने में मदद करें हमें बार बार लोगों को समझाना होगा कि डिजिटल एरेस नाम का सरकार में कोई भी प्रावधान नहीं है ये सरासर जूट लोगों को फसाने का एक्षडियंत्र है मुझे खुशी है कि हमारी युवा साथ ही इस काम में पूरी सम्वेदन सिल्टा से हिस्सा ले रहे हैं और दूसरों को भी प्रेजित कर रहे हैं मेरे पैरे जे सासियों आज कर बच्चों की पढ़ाई को लेकर कई तरह के प्रयोग हो रहे हैं कोशिश यही है कि हमारे बच्चों में क्रियेटिविटी और बड़े किताबों के लिए उनमें प्रेम और बड़े कहते भी हैं किताबे इंसान के सबसे अच्छी दोस्तों होती हैं और अब इस दोस्ती को मजबूत करने के लिए लाइबरेरी से ज़्यादा अच्छी जगा और क्या होगी मैं चिन्ने का एक उधारन आप से शेयर करना चाहता हूँ यहां बच्चों के लिए एक ऐसी लाइबरेरी तैयार की गई है जो क्रियेटिविटी और लर्निंग का हब बन चुकी है इसे प्रकृत अरीवगम के नाम से जाना जाता है इस लाइबरेरी का एडिया टेकनोलोजी की दुनिया से जुड़े स्रीराम गोपालन जी की देन है विदेश में अपने काम के दोरान वे लेटेस टेकनोलोजी की दुनिया से जुड़े रहे लेकिन वो बच्चों में पढ़ने और सिखने की आदत विक्सित करने के बाले में भी सोचते रहे भारत लोटकर उनोंने प्रकृत अरीवगम को तैयार किया इसमें तीन हजार से अधिक किताबे हैं जिने पढ़ने के लिए बच्चों में खोड लगी रहती हैं किताबों के अलावा इस लाइबेरि में होने वाली कही तरह की अक्टिविटी भी बच्चों को लुभाती हैं स्टोरी टेलिंग सेस्टन हो आर्ट वरक्शॉप्स हो मेमोरी ट्रेनिंग क्लासिस रोबोटिक लेशन या फिर पब्लिक स्पिकिंग किया हर किसी के लिए कुछ न कुछ जरूर है जो उन्हें पसंद आता है साथियों हाइदराबाद में फूर फॉर फॉर्ट फॉर्ट फाउंडेशन ने भी कई शांदार लाइबरेरी बनाई हैं इनका भी प्रयास यही है कि बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा विशयों पर होस जानकरी के साथ पढ़ने के लिए किताबे मिले बिहार में गोपाल गंज के प्रयोग लाइबरेरी की चर्चा तो आसपास के कई शहरों में होने लगी है इस लाइबरेरी से करीब बारा गाउं के युवाओं को किताबे पढ़ने की सुविदा मिलने लगी है साथ ही ये लाइबरेरी पढ़ाई में मदद करने वाली दूसरी जरूरी सुविदाए भी उपलब्त करा रही है कुछ लाइबरेरी तो ऐसी हैं जो प्रतियोगी परिक्षाओं की तैयारी में स्टूडन्स के बहुत काम आ रही है इस देखना वाकई महुत सुखद है कि समाज को ससकता बनाने में आड लाइबरेरी का बहतरीन उप्योग हो रहा है आप भी किताबों से दोस्ती बढ़ाईए और देखिए कैसे आपके जीवन में बढ़लाव आता है मेरे पहरे देश वासियों परसो रात ही मैं दक्षिन अमेरिका के देश गयाना से लोटा हूँ भारत से हजारों किलोमेटर दूर गयाना में भी एक मीनी भारत बसता है आज से लगबग 180 वर्स पहले गयाना में भारत के लोगों को खेतों में मद्दूरी के लिए दूसरे कामों के लिए ले जाया गया था आज गयाना में भारतिय मूल के लोग राजलिती, व्यापार, सिक्षा और संस्कृति के हर क्षेत्र में गयाना का नेत्रुत्व कर रहे हैं गयाना के राष्टपती डॉक्टर इर्फान अली भी भारतिय मूल के हैं जो अपनी भारतिय विरासत पर गर्व करते हैं जब मैं गयाना में था तभी मेरे मन में एक विचारा आया था जो मैं मन की बात में आप से शैर कर रहा हूँ गयाना के तरही दुनिया के दरजनों देशों में लाखों की संख्या में भारती हैं दसकों पहले की दो सो तिन सो साल पहले की उनके पूरवजों की अपनी कहानिया है क्या आप ऐसी कहानियों को खोच सकते हैं कि किस तरह भारतिय प्रवासियों ने अलग लग देशों में अपनी पहचान बनाई कैसे उन्होंने वहां की आजादी के लड़ाई के अंदर हिस्सा लिया कैसे उन्होंने अपनी भारतिय विरासत को जीवित रखा मैं चाहता हूं कि आप ऐसी सची कहानियों को खोजें और मेरे साथ शेयर करें आप इन कहानियों को नमो एप पर या माई गौव पर हैश्टेक इंडियन डाइस्पोरा स्टोरिज के साथ भी शेयर कर सकते हैं साथियों आपको उमान में चल रहा एक एक्स्ट्रा ओर्डिनरी प्रोजेक्ट भी बहुत दिल्चस्प लगेगा अनेकों भारतिय परिवार कई शताबदियों से उमान में रह रहे हैं इन में से ज्यादातर गुजरात के कच्छ से जाकर बसे हैं इन लोगों ने व्यापार के महतवपों लिंक तयार किये थे आज भी उनके पास उमानी नागरिकता है लेकिन भारतियता उनकी रग रग में बसी है उमान में भारतिय दुतावास और नेशनल आर्काईविज अफ इंडिया के सही योग से एक टीम ने इन परिवारों की हिस्ट्री को प्रिजर्व करने का काम शुरू किया है इस अभियान के तहट अब तक हजारों डॉक्यूमेंट्स जुटाए जा चुके हैं इन में डायरी, एकाउंट बूक, लेजर्स, लेटर्स और टेलिग्राम शामिल है इन में से कुछ दस्तावेच तो सन 1838 के भी हैं यह दस्तावेच भावनाओं से भरे हुए है बरसो पहले जब वो ओमान पहुँचे तो उन्होंने किस प्रकार का जीवन जीया किस तरह के सुखदुक का सामना किया और ओमान के लोकों के साथ उनके सम्मन्द कैसे आगे बढ़े यह सब कुछ इन दस्तावेचों का हिस्सा है ओरल हिस्ट्री प्रोजेक्ट ये भी इस मिशन का एक महत्वपन आधार है इस मिशन में वहां के वरिष्ट्रे लोगों ने अपने अनुभव साजा किये हैं लोगों ने वहां अपने गहन सहन से जुड़ी बातों को विस्तार से बताया है साथियों ऐसा ही एक ओरल हिस्ट्री प्रोजेक्ट भारत में भी हो रहा है इस प्रोजेक्ट के तहट इतिहास प्रेमी देश के विभाजन के कालखन में पीडितों के अनुभवों का संग्र कर रहे हैं अब देश में ऐसे लोगों की संख्या कम ही बची हैं जिनों ने विभाजन की विभीशिका को देखा है ऐसे में ये प्रयास और ज़्यदा महत्रपण हो गया है साथियों जो देश जो स्थान अपने इतिहास को संजो कर रखता है उसका भविश्य भी सुरक्षित रहता है इसी सोच के साथ एक प्रयास हुआ है जिसमें गाउं के इतिहास को संजोने वाली एक डिरेक्टरी बने है समुद्री आत्रा के भारत के पुरातन सामर्त से जुड़े साक्षों को सहजना का भी अभ्यान देश में चल रहा है इस कड़ी में लोथन में एक बहुत बड़ा मिज्यम भी बनाये जा रहा है इसके हलावा आपके संज्ञान में कोई मैनिस्क्रिप्ट हो कोई अइतिहासिक दस्तावेज हो कोई हस्त लिखित प्रत हो तो उसे भी आप National Archives of India की मदद से सहज़ सकते हैं साथियो मुझे स्लोवाकिया में हो रहे ऐसे ही एक और प्यास के बारे में पता चला है जो हमारी संस्कृति को समुरक्षित करने और उसे आगे बढ़ाने से जुड़ा है यहाँ प्लहली बार स्लोवाक लेंग्वेज में हमारे उपनिशदों का अनुवात किया गया है इन प्रयासों से भारतिय संस्कृति के वैश्विक प्रभाव का भी पता चलता है हम सभी के लिए ये गर्व की बात है कि दुनिया भर में ऐसे करोणों लोग है जिनके रदे में भारत बसता है मेरे पहरे देशवासियों अब मैं आपसे देश की एक ऐसी उपलब्दी साजा करना चाहता हूं जिसे सुनकर आपको खुशे भी होगी और गवरों भी होगा और अगर आपने नहीं किया है तो साइद पस्तावा भी होगा कुछ मेहने पहले हमने एक पैड मा के नाम अभियान शुरू किया था इस अभियान में देश भर के लोगों ने बहुत उत्साथ से हिस्सा लिया मुझे ये बताते हुए बहुत खुशे हो रही है किस अभियान ने सौ करोड पैड लगाने का एहम पड़ाव पार कर लिया है सौ करोड पैड वो भी सिर्फ पांच मैनों में ये हमारे देश भाष्यों के अथक प्रयासों से ही संबभ हुआ है इस से जुड़ी एक और बात जानकर आपको गर्भ होगा एक पैड मा के नाम अभियान अब दुनिया के दूसरे देशों में भी फैल रहा है जब मैं गयाना में था तो वहाँ भी इस अभियान का साक्षी बना है वहाँ मेरे साथ गयाना के राष्टपती डॉक्टर इर्फान अली उनकी पतनी की माताजी और परिवार के बागी सद्द से एक पैड मा के नाम अभियान में शामिल हुई है साथियों देश के अलग-अलग हिस्सों में ये अभियान लगातार चल रहा है मद्द पदेश के इन दोर में एक पैड मा के नाम अभियान के तहर पैड लगाने का रिकॉर्ड बना है यहाँ 24 गंटे में 12 लाग से जादा पैड लगाए गए इस अभियान के वज़े से इन दोर की रेवती हिल्स के बंजर इलाके अब ग्रीन जॉन में बदल जाएंगे राजस्तान के जेसल मेर में इस अभियान के दोरा एक अनोखा रिकॉर्ड बना यहां महिलाओं की एक टीम ने एक गंटे में 25 हजार पैड लगाए माताओं ने मा के नाम पैड लगाया और दूसरों को भी प्रेडित किया यहां एक ही जगह पर 5000 से ज़्यादा लोगों ने मिल कर पैड लगाए यह भी अपने आप में एक रिकॉर्ड है एक पैड मा के नाम अभ्यान के दहत कई सामाजिक संस्ताएं स्थानी जरूरतों के हिसाब से पैड लगा रही है उनका प्रयास है कि जहां पैड लगाये जाएं वहां परियावरन के अनुकुल पूरा एकोसिस्टिम डबलप हो इसलिए ये संस्ताएं कहीं अउसेद्य पोदे लगा रही है तो कहीं चीडियों का बसेरा बनाने के लिए पैड लगा रही है बिहार में जीवी का सेल्फ हेल्फ ग्रूप के महलाओं ने 75 लाग पैड लगाने का अभ्यान चला रही है इन महलाओं का फोकस फल वाले पैड़ों पर है जिससे आने वाले समय में आए भी की जा सके है साथियों इस अभ्यान से जुड़कर कोई भी व्यक्ति अपनी मा के नाम पर पैड लगा सकता है अगर मा साथ है तो उन्हें साथ लेकर आप पैड लगा सकते हैं नहीं तो उनके तस्वीर साथ में लेकर आप इस अभ्यान का हिस्सा बन सकते हैं पैड के साथ आप अपनी सेलफी भी mygod.in पर पोस्ट कर सकते हैं मा हम सब के लिए जो करती हैं हम उनका रोन कभी नहीं चुका सकते हैं लेकिन एक पैड मा के नाम लगा कर हम उनकी उपस्तिती को हमेशा के लिए जीवन्त बना सकते हैं मेरे पहरे देश स्वाचियों आप सभी लोगों ने बजपन में गोरईया या स्पैरो को अपने घर की छत पर पैड़ो पर चहकते हुए जरूर देखा होगा गोरईया को तमील और मलयारम में गुरूवी तेलुगु में पिच्चुका और कंड़ा में गुबी के नाम से जाना जाता है हर भाषा संस्क्रिति में गोरईया को लेकर किस से कहानी सुनाए जाते हैं हमारे आसपास बायो डायर्वर्सिटी को बनाए रखने में गोरईया का एक बहुत महत्वपून योगदान होता है लेकिन आज शेहरों में बड़ी मुश्किल से गोरईया दिखती हैं बढ़ते शहरी करहर के वज़े से गोरईया हमसे दूर चली गई है आज की पेड़ी के ऐसे बहुत से बच्चे हैं जिन्नोंने गोरईया को सिर्फ तस्वीरों या वीडियो में देखा है ऐसे बच्चों के जीवन में इस प्यारी पक्षी की वापशी के लिए कुछ अनोखे प्रयास हो रहे हैं चेन्ने के कुढूगल ट्रस्ट ने गोरईया की आबादी बढ़ाने ले स्कूल के बच्चों को अपने अभियान में शामिल किया है सहस्तान के लोग स्कूलों में जाकर बच्चों को बताते हैं कि गोरईया रोजमरा کے जीवन में कितनी महत्वपोण है ये सहुस्तान बच्चों को गोरिया का गोंसला बनाने की ट्रेलिंग देते हैं इसके लिए सहुस्तान के लोगों ने बच्चों को लकडी का एक छोटा सा गर बनाना सिखाया इसमें गोरिया को रहने खाने का इंतजाम किया ऐसे घर होते हैं जिने किसी भी इमारत की भारी दिवार पर या पैड पर लगाया जा सकता है बच्चों ने इस अभ्यान में उत्सा के साथ हिस्ता लिया और गोरया के लिए बड़ी संख्या में गोंचला बनाना शुरू कर दिया पिछले चार वर्षों में संख्या ने गोरया के लिए ऐसे दस हजार गोंचले तयार किये हैं कुडूगल ट्रस्ट की इस पहल से आसपास के इलाकों में गोरया के आबादी बढ़नी शुरू हो गई है आप भी अपने आसपास ऐसे प्रयास करेंगे तुम निश्चित तोर पर गोरया फिर से हमारे जीवन का हिस्सा बन जाएगी साथियो करना टका के मैसुरू की एक संस्था ने बच्चों के लिए अरली बड़ नाम का भियान शुरू किया है इस संस्था बच्चों को पक्षियों के बारे में बताने के लिए खास तरह की लाइबरेरी चला दूए है इतना ही नहीं बच्चों में प्रकूति के प्रती जिम्मेदारी का भाव पैदा करने के लिए नेचर एजुकेशन किट तेहर किया है इस किट में बच्चों के लिए स्टोरी वूख, गेम्स, एक्टिविटी, सीट्स और जीक्सो पज़र्ज साय हैं यह संस्ता शहर के बच्चों को गाउं में लेकर जाती है और उन्में पक्षियों के बारे में बताती है इस संस्ता के प्रयासों के भज़े से बच्चे पक्षियों की अनेग प्रजातियों को पहचानने लगे हैं मन की बात के सुरूता भी इस तह के प्रयास से बच्चों में अपने आसपास को देखने समझने का अलग नजरिया विक्सित कर सकते हैं मेरे पहरे देशवासियो आपने देखा होगा जैसे ही कोई कहता है सरकारी दब्तर तो आपके मन में फाइलों के धेर की तस्वीर बन जाती है आपने फिल्मा में भी ऐसा ही कुछ देखा होगा सरकारी दफ्तरों में इन फाइलों के धेर पर कितने ही मजाग बनते रहते हैं कितनी कहानिया लिखी जा चुकी है बरसों बरस तक ये फाइले आफिस में पड़े पड़े धूल से भर जाती थी वहां गंदगी होने रखती थी ऐसी दस्व को पुरानी फाइलों और स्क्रेप को हटाने के लिए एक विशेश स्वच्चता अभ्यान चलाया गया आप कोई जानकर खुश ही होगी कि सरकारी विभागों में इस अभ्यान के अद्बुत परणाम सामने आये है साब सफाई से दब्तरों में काफी जगह खाली हो गई है इससे दब्तर में काम करने वारों में एक ओनर्शिप का भाव भी आया है अपने काम करने की जगह को स्वच्च रखने की गंबीरता भी उनमें आई है साथियों आपने अक्सर बड़े बुजुर्गों को कहते सुना होगा कि जहाँ स्वच्छता होती है वह लक्षमी जी का वास होता है हमारे अक कचरे से कंचन का विचार बहुत पुराना है देश के कई हिस्सों में युवा बेकार समझे जाने वाली चीजों को लेकर कचरे से कंचन बना रहे हैं तरह तरह के इनोवेशन कर रहे हैं इस से वो पैसे कमा रहे हैं रोजगार के साधन विक्सित कर रहे हैं ये हुआ अपने प्रयासों से सस्टेनिबल लाइफ स्टाइल को बड़ावा दे रहे हैं मुंबई की दो बेटियां का ये प्रयास वाकई बहुत प्रयरक है अक्षरा और प्रकृती नाम कि ये दो बेटियां कत्रन से फैशन के सामान बना रही है आप भी जानते हैं कपड़ों की कटाई सिलाई के दोरान जो कत्रन निकलती हैं इसे बेकार समझकर फैग दिया जाता है अक्षरा और प्रकृते की टीम उनी कपड़ों के कच्रे को फैशन प्रोड़क्ट में बदलती है कत्रन से बनी टोपियां, बैग, हाथों हाथ बिग भी रही है साथियों साफ सफाई को लेकर यूपी के कानपूर में भी अच्छी पहल हो रही है यहां कुछ लोग रोज सुबर मॉर्निंग वर्क पर करते हैं और गंगा के घाटों पर फैले प्लास्टिक और अन्य कच्रों को उठा लेते हैं इस समू को कानपूर प्लॉगर्स गूप नाम दिया गया है इस मुहिम की शुरुवात कुछ दोस्तों ने मिल कर की थी धीरे धीरे यह जन भागी जार का बड़ा भियान बन गया सेर के कई लोग इसके साथ जूड़ गए हैं इसके सदस से अब दुकानों और घरों से भी कच्रा उठाने लगए इस कच्रे से री सैकल प्लांट में ट्री गार तैयार किये जाते हैं जानी इस गुरूप के लोग कच्रे से बने ट्री गार से पाउधों की स्वरक्षा भी करते हैं साथियों छोटे छोटे प्रयासों से कैसी बड़ी सफलता मिलती है इसका एक उधारन असम की इतिशा भी है इतिशा की पढ़ाई लिखाई दिल्ली और पुणे में हुई है इतिशा कॉर्पोरेट दुनिया की चमक दमक छोड़ कर अरुनाचेर की सांती घाटी को साब बनाने में जूटी है परियाट्रकों की वज़े से वह काफी प्लास्टिक बेस जमा होने लगा था वहां की नदी जो कभी साब थी वो प्लास्टिक बेस की वज़े से प्रदुस्रीत हो गई थी इसे साब करने के लिए इतिशा स्थानिये लोगों के साथ मिलकर काम कर रही है उनके गुरूप के लोग वहां आने वाले टूरिस को जागुरूप करते हैं और प्लास्टिक बेस को कलेक करने के लिए पूरी घाटी में बाद से बड़े कुड़ेदान लगाते हैं साथियों ऐसे प्रयासों से भारत के स्वच्छता अभियान को गती बिलती है इस निरंतर चलते रहने वाला अभियान है आपके आजबात भी ऐसा जरूर होता ही होगा आप मुझे ऐसे प्रयासों के बारे में जरूर लिखते रहिए साथियों मन की बात के इस एपिसोड में फिलहाल इतना ही मुझे तो पूरे महिने आपकी प्रतिक्रियाओं पत्रों और सुझाओं का खुब इंतजार रहता है हर महिने आने वाली आपके संदेश मुझे और बहतर करने की प्रेणा देते हैं अगले महिने हम फिर मिलेंगे मन की बात के एक और अंक में देश और देशवाशकों की नई उपलिवदियों के साथ तब तक के लिए आप सभी देशवाशकों को मेरी धेर सारी शुब कामना है बहुत बहुत धन्यवाद